तो झारखंड राज्य के गठन का किसी ने अगर नींव रखा तो स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने रखा। झारखंड के लोगों को उनका अधिकार तभी मिलेगा जब झारखंड अलग राज्य का गठन होगा और उन्होंने ही इस राज्य का सीमांकन करवाया और एक पहचान दिया, झारखंड आंदोलन को एक पहचान दिया।
कल राजीव गांधी जी की जयंती है और इस मौके पर राजीव गांधी वरिष्ठ नागरिक उद्यान परिवार जो एचईसी परिसर में स्थापित है, वरिष्ठ सहयोगी हैं उनके राजीव गांधी वरिष्ठ नागरिक परिवार जो है, गोपाल कृष्ण झा जी हैं, ठाकुर जी हैं, गोपाल प्रसाद जी हैं, तिलकधारी प्रसाद जी हैं, कुशवाहा जी हैं, सभी साथियों के सौजन्य से राजीव गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण माननीय मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव जी करेंगे। आज मंत्री जी स्वयं यहाँ उपस्थित हुए, तैयारियों की समीक्षा भी की। तेईस वर्ष हो गए इस राज्य के बने हुए और उसके पहले भी राजीव गांधी जी के आदर्शों पर हम चलते हैं, उनके कृत्यों को याद करते हैं, उनके योगदान को याद करते हैं। लेकिन ये दुर्भाग्य समझिए या हमारी कमजोरियाँ समझिए कि हम राजीव गांधी जी की प्रतिमा स्थापित नहीं कर पाए थे। इस राज्य में यह पहली प्रतिमा राजीव जी की स्थापित होगी। पूर्व मंत्री स्वर्गीय हेमंत प्रताप देहाती जी की स्मृति में उनकी बड़ी इच्छा थी कि यहाँ पर प्रतिमा लगे और उन्हीं के सोच और विचार से यह पार्क डेवलप हुआ। उन्हीं के सोच और विचार से राजीव जी की प्रतिमा तैयार हुई। आज वो हमारे बीच में नहीं है, लेकिन यह प्रतिमा कल स्थापित होंगी। पद्मश्री मुकुंद नायक जी अपने टीम के साथ रहेंगे और पूरे चारों तरफ होर्डिंग लगाए गए हैं, बैनर लगाए हैं। साढ़े ग्यारह बजे कल जो है प्रतिमा का अनावरण होगा, ताकि और हम अपने नेता को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। कल पूरा देश उन्हें याद करेगा, उनके कृत्यों को याद करेगा, उनके योगदान को याद करेगा। और ये कहा जा सकता है कि पाँच वर्ष के छोटे से कार्यकाल में राजीव गांधी जी ने जो काम किया इस देश के लिए वो अविस्मरणीय है। शायद ही कोई ऐसा नेता होगा जो बीसवीं शताब्दी में रहकर इक्कीसवीं शताब्दी में भारत को आगे ले जाने की सोच रखता हो और उस आदमी ने पूरी दुनिया को सूचना क्रांति के माध्यम से भारत की ओर आकर्षित किया। और आज पूरी दुनिया को अगर माउस के माध्यम से हिलाने डुलाने का दावा आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, तो उसमें सबसे बड़ा योगदान राजीव गांधी जी का है। इस ऐतिहासिक क्षण पर कल हम उन्हें याद करेंगे, उनके कृतित्व को याद करेंगे।
तो झारखंड राज्य के गठन का किसी ने अगर नींव रखा तो स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने रखा।
झारखंड आंदोलन लंबे समय से चला आ रहा था। तत्कालीन गृह मंत्री राजेश पायलट जी को उन्होंने यहाँ भेजा और एक तरह से कहें हम तो झारखंड का सीमांकन जो है वो राजेश पायलट जी ने किया और झारखंड स्वयं शासित परिषद का गठन किया, जिसको, जिसमें सभी लोगों को, आंदोलनकारियों को स्थान दिया गया, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन बनाया गया, जो वहाँ आड्रे हाउस से चलता था। तो एक तरह से देखा जाए तो झारखंड राज्य के लिए कई सभा, जनसभाओं में, लोहरदगा में, खुट्टी में और अनेक जगहों पर राजीव जी ने स्वयं कहा अपने चुनाव सभाओं में, चुनावी सभाओं में भी कि झारखंड के लोगों को उनका अधिकार तभी मिलेगा जब झारखंड अलग राज्य का गठन होगा और उन्होंने ही इस राज्य का सीमांकन करवाया और एक पहचान दिया, झारखंड आंदोलन को एक पहचान दिया।